जय श्री राम भक्तों भक्तों स्वागत है आपका हमारा चैनल देववाणी में। भक्तों, आपको हमारी कथाएं कैसी लगती हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कथा।
जय श्री राम भक्तों। दोस्तों, कथा बहुत ही सुंदर है। आज की कथा है चतुर ग्वाले के गरम जामुन और एक औरत। आइए कथा श्रवण करें। बहुत समय पहले की बात है, किसी देश में एक बहुत प्रसिद्ध कवित्री रहती थी। उसका नाम आशा था। उसकी विद्वत्ता के कारण पूरे देश के लोग उसका बहुत सम्मान करते थे। बड़े बड़े विद्वान भी उसके कविताओं से मंत्रमुग्ध हो जाते थे। समय समय पर आशा राज दरबार में होने वाली कवि गोष्ठियों में भी भाग लेती थी। आशा जब रास्ते से गुजरती थी तो लोग उसे हाथ जोड़कर प्रणाम करते थे। छोटे तो छोटे, बड़े भी आशा को देखकर उसके लिए रास्ता छोड़ देते थे। एक दिन दोपहर के समय आशा बाजार की तरफ जा रही थी। जिस सड़क पर वह चल रही थी उसके दोनों ओर जामुन के पेड़ लगे थे। उन पेड़ों पर जामुन लदे हुए थे। काले काले रसदार जामुन देखकर आशा के मुंह में पानी आ गया। लेकिन जामुन के सभी पेड़ ऊंचे थे। उसके सामने समस्या यह थी कि वह जामुन कैसे तोड़े। वृद्धावस्था में बालकों की तरह पेड़ पर कूदकर चढ़ जाना उसके वश की बात नहीं थी। वह आसपास देखने लगी कि शायद कोई बच्चा दिख जाए। तभी आशा की नज़र एक पेड़ पर पड़ी। वहां एक चरवाहे का लड़का चढ़ा हुआ जामुन खा रहा था। बालक ने आशा को देखा तो झट से उसे प्रणाम करके कहा, मौसी, बड़े स्वादिष्ट जामुन है, कहो तो कुछ तुम्हारे लिए गिरा दूं। आशा के मन की मुराद पूरी हो गई। वह तो यही चाहती थी। उसने कहा, बेटा, मेरा मन तो बहुत कर रहा है, यदि कुछ जामुन गिरा दो तो तुम्हें लाख लाख दुआएं दूंगी। बालक ने पूछा, मौसी, गिराने को तो अभी गिरा दूं, लेकिन कौन से जामुन खाना पसंद करोगी, गरम या ठंडे? यह सुनकर आशा का सिर चकरा गया। उसने तर्क में बड़े बड़े विद्वानों को परास्त किया था। बहुत सी पोथियां पढ़ी थीं, फिर भी आज तक कभी जामुन के ठंडे और गर्म होने की बात नहीं सुनी थी। उसे सोच में पड़ा देख बालक फिर से कहने लगा, बोलो मौसी, कौन से जामुन गिराऊं?
आशा ने कहा, बेटा, क्यों मुझ बुढ़िया से हंसी करता है? भला जामुन भी कहीं गर्म और ठंडे होते हैं? बालक ने कहा, अरे मौसी, कैसी बात करती हो? मेरी इतनी हिम्मत कहाँ की तुमसे हंसी करूं? मैं सच कह रहा हूँ, यहाँ दोनों तरह के जामुन हैं, बताओ कौन से गिराऊं? आशा बालक की बात पर विचार करने लगी। वह सोचने लगी कि इस बात का क्या उत्तर दे। क्या वह कह दे कि गरम जामुन गिराओ, पर जामुन तो गरम होते ही नहीं। कौन जाने उसकी इस बात पर बालक उसकी और भी हंसी उड़ाए। बालक ने फिर कहा, मौसी, तुम तो बड़े बुद्धिमती हो, अपनी कविताओं से छोटे बड़े सबके मन में आनंद का रस घोल देती हो। बड़े आश्चर्य की बात है कि तुम इतनी सी बात नहीं समझ पा रही हो। सोचते सोचते आशा तंग आ गई। उसने कहा, भाई तू नहीं मानेगा, चल कुछ गरम जामुन गिरा दे। मैंने आज तक ठंडे जामुन ही खाए हैं, अब देखूं कि गरम जामुन कैसे होते हैं। बालक ने हंसते हुए पेड़ की एक डाली जोर जोर से हिला दी। काले काले रसदार जामुन पेड़ से नीचे गिर पड़े और धूल में सन गए। आशा एक एक जामुन को उठाकर बड़े प्रेम से फूंक मार मार कर खाने लगी। यह देख बालक हंस पड़ा। फिर बोला, कहो मौसी, गरम जामुन कैसे लगे? आशा ने जामुन का रस चूसते हुए कहा, बेटा, जामुन तो ठंडे ही हैं। बालक ने कहा, कैसे बात कर रही हो मौसी? यदि जामुन गर्म नहीं है तो फिर तुम उन्हें फूंक फूंक कर क्यों खा रही हो? आशा सन्न रह गई। इस बात का वह क्या उत्तर देती। एक चरवाहे के बालक ने अपने वाक्य चातुर्य से उसे हरा दिया था। वह कुछ लज्जित सी हो गई थी। तभी बालक नीचे उतर आया। आशा ने उसे गले से लगा लिया और कहा, सचमुच जामुन गर्म ही हैं, तभी तो मैं इन्हें फूंक फूंक कर खा रही हूँ। दोनों साथ साथ हंस पड़े और हंसते हंसते ही अपने अपने घर चले गए।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।